Hello guys, welcome back to my YouTube channel. और आज मैं स्ट्रेटनिंग करने जा रही हूँ। तो ये है पहला क्रीम और मैं जो प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ ये है प्रो सेलो का। इसमें दो क्रीम आता है, एक स्ट्रेटनिंग क्रीम, एक न्यूट्रलाइज़र, ठीक है। तो पहला क्रीम जो होता है वो है स्ट्रेटनिंग क्रीम। तो आइए मैं बताती हूँ ये फर्स्ट क्रीम किस तरीके से लगाना चाहिए, ठीक है। तो फर्स्ट क्रीम का नाम है स्ट्रेटनिंग क्रीम। तो आप जब भी क्रीम निकालो ना, पहले थोड़ा निकालो ताकि वो क्रीम वेस्ट ना चला जाए, ठीक है। और आप बालों को पहले सेक्शन बना लीजिए, फ्रंट का अलग, एयर टू एयर अलग निकालना है आपको और पीछे साइड का अलग निकालना है, ठीक है। उसके बाद ना उसी सेक्शन से और भी पतले पतले सेक्शन आपको लेना है और फिर क्रीम को लगाना है। और जब भी आप फर्स्ट क्रीम को अप्लाई करें हेयर पे तो ध्यान रखना है आपको कि स्कैल्प पे नहीं लगना चाहिए, मतलब जो हमारा सर का स्किन है ना उसमें क्रीम नहीं लगना चाहिए। इससे हो सकता है कि क्लाइंट को जलन महसूस हो और इसमें हेयर फॉल भी बहुत ज़्यादा हो। इस बात का ध्यान रखिएगा। आधा इंच का जो हेयर है आपको छोड़ना है, उसके बाद क्रीम को अप्लाई करना है। और क्रीम को जब भी बालों पे लगा रही हो ना तो अच्छे तरीके से लगाइएगा ताकि एक एक बालों पे क्रीम लग जाना चाहिए। और बहुत स्लो स्लो भी मत काम कीजिएगा, क्योंकि आपको ये भी ध्यान रखना है कि 20 से 25 मिनट या मान के चलिए 30 मिनट के अंदर पूरे बालों पे आपका जो फर्स्ट क्रीम है स्ट्रेटनिंग क्रीम लग जाना चाहिए, ठीक है। और क्रीम लगाने से पहले बालों को अच्छी तरीके से धो लीजिएगा और सुखा लीजिएगा। गीले बालों पे कभी भी क्रीम ना लगाना जाए और सुखाने के बाद ही आप ये सब प्रोसेस जो है स्टार्ट कर सकते हैं। और फर्स्ट क्रीम का काम क्या है? फर्स्ट क्रीम का काम ये है, जो हमारे बाल जो हेयर है कर्ल रहता है ना, वो कर्ल्स को तोड़ने के काम है। मतलब हम लोग बोलते हैं उसको एक और लैंग्वेज बोलते हैं जो बोन्स, ठीक है। तो बालों का जो बोन्स है वो तोड़ने का काम करता है ये फर्स्ट क्रीम, ठीक है। तो वो चेक करना मैं मैं आपको बताऊंगी आगे, बट आप अभी देखिए मैं किस तरीके से बालों पे ये जो फर्स्ट क्रीम है ये अप्लाई कर रही हूँ। जैसे ही पूरे बालों पे क्रीम लग जाए उसके बाद आप लोग आपको फर्स्ट काम करना है टाइमिंग रखना, ठीक है। तो लगभग 50 मिनट का टाइमिंग होता है हर बालों पे, लेकिन फिर भी आप ये सोच के मत रखना कि 50 मिनट के बाद ही मुझे चेक करना है, ठीक है। आपको टाइमिंग इस तरीके से रखना है, जैसे कि 20 हो गया, 25 हो गया, फिर 30, 35, 40, 45, 50, इस तरीके से टाइमिंग रखना है। मैं इसीलिए टाइमिंग इस तरीके से रखने के लिए बोल रही हूँ क्योंकि किसी किसी के जो हेयर है वो बहुत जल्दी प्रोसेस हो जाता है, किसी किसी के हेयर में लेट से प्रोसेस होता है। जैसे कि मेरे क्लाइंट के जो हेयर है ना, बहुत ही हेल्थी हेयर था और कोई भी कलर्स वगैरह उन्होंने नहीं किया था। तो मैंने जैसे ट्वेंटी मिनट हुआ, मैंने चेक किया तो मुझे ट्वेंटी मिनट में ही जो रिज़ल्ट आना था वो मिल गया। तो इसी तरीके से हर बालों के लिए अलग-अलग टाइमिंग होता है। तो हमेशा आप टाइमिंग जैसे बीस मिनट हो गया तो एक बार चेक कीजिए, पच्चीस मिनट हो गया तो एक बार चेक कीजिए, क्योंकि कभी-कभी होता है काम अच्छा से हमारा हो जाता है फिर भी हम सोचते हैं कि पचास मिनट तक इंतज़ार करें। ऐसा मत कीजिएगा, तो हो सकता है आपका जो हेयर है वो जल सकता है, ठीक है। तो आप थोड़ा ध्यान रख के ही काम कीजिए और चेक करने का काम जैसे मैं बताई हूँ उस तरीके से कीजिए, ठीक है। अभी चेक कैसे करें वो भी मैं आपको बताती हूँ कि आपको कैसे पता चलेगा जो हेयर से वो टूट गया, मतलब जो बोन्स है ना, जो कर्ल्स है वो टूट गया और वो जो अपना जो स्ट्रेटनिंग का प्रोसेस है वो काम करना शुरू किया, ठीक है। तो वो भी मैं आगे बताऊंगी। जैसे कि देखिए अभी पूरा जो हेयर है अच्छे से क्रीम लग गया। अभी आप देख रहे हो एयर टू एयर दो सेक्शन है और पीछे भी दो सेक्शन है। तो आप क्या करो, हर एक सेक्शन से ना एक पतले से लेयर निकालना बालों का और दोनों फिंगर में अच्छी तरीके से फंसा लेना, ठीक है। अब फंसाने के बाद दोनों बालों को ना, मैंने बालों को दोनों फिंगर से खींचना है रबड़ के जैसे, ठीक है। अगर वो टूट जाता है तो मतलब अभी टाइम है और थोड़ा देर आपको रखना है, और नहीं टूटा और रबड़ जैसे खींचते ही आपका आप देखोगे कि स्प्रिंग जैसे दिख रहा है। जैसे कि आप देखो मैं खींच रही हूँ, छोड़ रही हूँ, तो एक स्प्रिंग बन रही है। अगर एयर टू एयर और पीछे के दोनों सेक्शन में अगर जैसे बाल उठाते हो, खींचते हो, स्प्रिंग बन रहा है हर तरफ, तो मतलब आपका काम हो चुका है। अब इसे रखना नहीं है और डायरेक्ट जाके आपको धोना भी नहीं है। आप सबसे पहले पानी से स्प्रे करो बालों को और अच्छे से मल्सीफाई करो। उसमें क्या हो ना, कहीं कहीं जगह क्रीम अगर ऊपर नीचे भी हो गया तो एक लेवल में आ जाता है, ठीक है। तो आपको ये पानी लगाने के बाद जो मल्सीफाई कर रहे हो ना, मल्सीफाई कर रहे हो, इसे कम से कम पाँच से दस मिनट अच्छे से आप कर लीजिए। उसके बाद आप नॉर्मल पानी से धो लीजिए, ठीक है। धोने के बाद आपको क्या करना है, सुखाना है। तो जैसे आप ड्रायर से सुखाओगे ना तो डायरेक्ट आप गर्म मतलब हीट मत दीजिए, थोड़ा ठंडा पहले हवा दीजिए दस मिनट तक, उसके बाद आप गर्म हवा से पूरे बालों को सुखा लीजिए। और एक बात, आपके पास स्ट्रेटनर बहुत अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए, क्योंकि स्ट्रेटनर का ही ज़्यादा काम होता है। अगर आप अच्छे से स्ट्रेट करोगे बालों को तो आपका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं आइकॉनिक का स्ट्रेटनर लिया हूँ, ये बहुत ही अच्छा है। बाकी आप कोई भी स्ट्रेटनर लो बट अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए।
स्ट्रेटनिंग करने का तरीका भी सेम है, एकदम छोटे छोटे सेक्शन ले, पतले पतले, और अच्छी तरीके से कम से कम एक सेक्शन में आप 10 से 12 बार या 10 से 11 बार ऐसे स्ट्रेटनर चलाइए जब तक कि पूरा अच्छे से स्ट्रेट ना हो जाए। उसके बाद मैं सेकंड क्रीम ली हूँ। सेकंड क्रीम जो होता है न्यूट्रलाइज़र, ठीक है। और सेकंड क्रीम का काम क्या है, जो हम लोग स्ट्रेट करते हैं ना बालों को, उसको लॉक करने का काम होता है। बट इस प्रोसेस में आपको ध्यान रखना है क्लाइंट का सर नहीं हिलना चाहिए, उनको बोलना बोलना है आपको एकदम सीधे बैठे, ठीक है। और पूरे बालों पे अच्छे तरीके से क्रीम लगा के और एकदम एक बराबर रख देना है आपको। और आपको ध्यान देना है कि जिनको भी आप स्ट्रेट किया हुआ बालों को पकड़ा रहे हो उनका हाथ गीला नहीं होना चाहिए, ठीक है। बस आप मतलब ये इजी भी है बट ध्यान रखने वाली बात भी है, ठीक है। तो ध्यान रख के ही आप काम कीजिएगा। और सेकेंड क्रीम जो न्यूट्रलाइज़र आप लगाओगे ना, तो इसको ज़्यादा देर नहीं रखना है और इसको कुछ चेकिंग वगैरह भी आपको नहीं करना, बस इसे पूरे बालों पे अच्छे से लगा लेना है और 20 मिनट रखना है। लेकिन बस इसमें यही ध्यान देने वाली बातें हैं कि क्लाइंट बिल्कुल भी हिलना नहीं चाहिए, क्योंकि वो अगर हिलेंगे तो जहाँ जहाँ मूवमेंट हो जाएगी ना, वहाँ वहाँ बाल आपको थोड़ा सा टेढ़ा बीड़ा दिखेगा। इसके लिए क्लाइंट को बोलिएगा अगर आपको अच्छा रिजल्ट पाना है थोड़ा तकलीफ़ कीजिए और सीधे बैठिए, ठीक है ना। उसके बाद आप ठंडे पानी से धो लीजिए और सीरम लगा दीजिए बालों को, और घिस घिस के ना पोछे, हल्के हाथों से पोछिए। और जैसे कि मैं बोलती हूँ, पहले ठंडा हवा दीजिए, फिर गर्म हवा दीजिए, उसके बाद पूरे बालों को अच्छे से सुखा दीजिए और लास्ट में एक बार और आप अच्छे से उस आयनिंग कर दीजिए, मतलब स्ट्रेटनर से आयनिंग कर दीजिए। बस रिज़ल्ट आपके सामने आप देख लीजिए। और इसी तरीके से अगर काम करते हो आप तो आपका रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा आएगा और क्लाइंट भी बहुत खुश हो जाएंगे। और आप रिज़ल्ट देखिएगा तो बहुत ही अमेजिंग वाला रिज़ल्ट आया हुआ है। तो आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पूरा वीडियो देखेंगे। और जो लोग भी मेरे चैनल पे नए हैं उन लोग को मैं रिक्वेस्ट करती हूँ पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फिर पूरा वीडियो देखिए। तो आप देखिए कितना सुंदर रिजल्ट आया है। तो चलिए इसी तरीके से फिर से नए नए वीडियो के साथ मैं आप सबके सामने फिर से हाजिर हो जाऊंगी। जो तब तक के लिए bye bye, take care, see you. और प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए।